बात कर लेते हैं के अर्बील लिमेटेड की क्विक्लियन लिसस देख लेते हैं चनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तो के अर्बील में आप देख रहे होगे यहां पर आज एक अच्छा मूफ देखने को मिला राइस स्टॉक्स में ओवर ओल गैप अपनिंग और यहां पर जो एक्सपोर्ट ड्यूटी जो हटाई जा रहे हैं कट की जा रहे हैं वो पारबॉल ड्राइज मूफ माइनिग एक्सपोर्ट प्राइज फॉर बास्मती सिप्मेंट इसी वज़े से एल्ल्टी फूड कियार बील जी रम ओवर सीज कोही नूर फूड सारे में ही एक तेजी देखने को मिली और अच्छे चलते वे नजर आ रहे हैं फिलाल स्टॉक में एक चीज देखने को मिली है यहां पे एक सड़न अप मूव रहा उपर की दिशा पकड़ी बट यहां पे भी अपन को जो रहा है ओवराल पूरी प्रॉफिट बुकिंग हो गई इस साइकलोजिकल लेवल यह सस्टेन नहीं कर पाया है है वी सल ओफ रहा और प्रॉफिट बॉकिंग यहां भी देखने को मिली यहां पे अपन को एक इनवर्टेड हैमर बनते हुए नजर आ रहा है फिलाल यहां पे जो भी मूव रहेगा अपना ओवराल इन नियर टर्म में व यहां आज क्रियेट हुआ है तो अगर यह सस्टेन कर रहा है कल यह आने वाले दिनों में तब तक यहां फोल्ड कर सकते हैं अदरवाइस नहीं कर रहा है तो फिर यह वीक्निस के साथ फिर से अंदर आएगा हलाकि ब्रेक आउट हुआ बट सस्टेन करना इंपॉर्टेंट ह है तब वह ब्रेक आउट माना जाएगा वर्ना नहीं माना जाएगा ब्रेक आउट एजन यहां पर आप देखें यह कुछ ट्रेंड लाइन बनती है अपनी यहां कहीं से इसी एक लेविल का यहां ब्रेक आउट हुआ नीचे यह सपोर्ट बनता था तो स्टॉक जब भी आत हाथ आप चलते हैं तो यह अप्रेंड की ट्रेंड लाइन है कि और सही चलते हुए नजर आ रही है बड़ जो इंपॉर्टेंट जैसा मैंने का आएगा कि नजर रखिएगा यह लेविल पर अगर यह तो बड़ी संभावना है कि क्यार वील अपना उपर की दिशा पकड़ जाएगा 325 इसलिए बोल रहा हूं वह साइकलाजिकल लेवल होता है तो यहां कहीं तक टेस्टिंग हो सकती है इस जोन के आसपास तो इस जोन के आसपास अगर है का स्टॉक तो सही है 325 से 330 अगर यह तूटता है तो वीकनिस आएगी यह में इसके अकॉर्डिंग भी अगर स्टॉक है और उपर की दिशाप है जो अपने लिए बड़े टार्गेट हैं फिर से 350 का ही है और 350 से 360 यह जोन अपना बहुत सेल आफ का जोन रहने वाला है विकॉद स्टॉक का प्राइस तो बहुत उपर हैगा अगर आप देखें प्राइस के साथ चलते तो स्टॉक बहु बहुत रेर आते हैं और उसी के साथ साथ आप देखें रेरिस्ट केस यह रहता है कि स्टॉक जब यहां से निकलेगा 350 तभी कोई अच्छी तेजी पकड़ पाएगा वरना स्टॉक इसी जोन में फिर से रहने वाला और यहां से पुलवेक बनाके 300 के आसपास फिर से सपोर् सकते हैं तो उसके लिए भी तैयार रहेगा फिलाल यहां पर एक चीज़ और बता दों स्टॉक में जो सपोर्ट रहेंगे अपने वह 325 और 323 होगा स्टॉंग सपोर्ट अगर यह तूटते हैं तो डेफिनेटली स्टॉक पूल बैक ज्यादा बना सकता है विकास मैं के दिन अगर फिर से कोई मूव नहीं बन रहा है तो यह पूल बैक के लिए तैयार रहेगा तो यहां पर के अपने रिजिस्टेंस हैं 350-360 अगर ऊपर चलता है नीचे के लिए स्टॉंग सपोर्ट 325-323 और अपना रहेगा 330 यह कोछ नीचे अपने स्टॉंग सपोर्ट हो के लिए स्टॉंग से कर दो help कि दोझाता है रहे रहे वागर पे ऐां रहेए more만 कर दो यह कोछ रहेशना रहेगा प्रट पलाव यह कोफूर प्रट है कर दो यह पूझा है जल दो ऑश्यार और हमने सून उस्टॉंग स़र्ट इन आर भर बाल है है प् أत्र शुव स्यार